महाराष्ट्र की राजनीति में लगातार आरोप प्रत्यारोप का दौर देखने को मिलता है, जहां देवेंद्र फडणवीस उद्धव ठाकरे को धोखेबाज कहते हैं तो वहीं उद्धव ठाकरे शिंदे गुट को धोखेबाज कहते हैं, तो वहीं शिंदे गुट एनसीपी कांग्रेस को धोखेबाज एक तरीके से करार कर देता है, क्योंकि वो यही कहते हैं कि उन्होंने हमको धोखा दिया और लगातार अपनी एक बड़ी पहचान बनाते चले गए जब से महाविकास अघाड़ी का गठबंधन हुआ और शिवसेना का कद घटता चला गया। लेकिन बात करें देवेंद्र फडणवीस और उद्धव ठाकरे की, तो साल 2019 में बदलते राजनीतिक समीकरण आप सभी ने देखे थे, किस तरीके से आरोप प्रत्यारोप के दौर के बीच यहाँ पर तमाम बातें कही गई थी। लेकिन इन सबसे हटके यहाँ पर देवेंद्र फडणवीस ने बड़ी पोल पट्टी खोली थी जिस दिन सीएम बनाया जा रहा था eknath shinde को, जिस दिन सीएम पर सौंपा गया। साथ साथ ये भी बात कही गई थी कि उद्धव ठाकरे ने हमें धोखा दिया था, क्योंकि जो जनमत था वो मिला था बीजेपी और शिवसेना को, लेकिन वो जनमत का उन्होंने गलत फायदा उठाते हुए शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन करके महाविकास अघाड़ी का जन्म दिया। उन्होंने ये भी कह दिया था कि दाऊद के रहते मतलब शिवसेना में उन मंत्रियों को ज़्यादा जहाँ पर कह सकते हैं पहचान मिलती थी, उनका मान सम्मान होता था, तो दाऊद से जुड़े हुए थे, ऐसी बातें तमाम कह दी थी। लेकिन इन सबसे हटकर यहाँ पर आपको बता दें कि किस तरीके से ये भी बातें कही गई थी कि किस तरीके से साथ ही साथ ये भी कहा कि अनेक इन सब विवाद के बीच यहाँ पर तमाम जो राजनीतिक मुद्दे हैं वो राजनीतिक मुद्दे इन सब से थोड़ा हटके हो सकते हैं, इन सब से हटके राजनीतिक समीकरण बदलते नजर आए। लेकिन धोखे पर जो बात होती नजर आई लगातार, वो चर्चाओं का विषय था, जहां उद्धव गुट शिंदे को धोखेबाज कह रहे हैं, शिंदे गुट को धोखेबाज कह रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ लगातार आदित्य ठाकरे भी कहीं ना कहीं शिंदे गुट पर निशाना साध रहे थे। लेकिन असल मायने में धोखेबाज कौन है, सबसे बड़ा राजनीति का खेल किसने खेला, यह आप बखूबी जानते हैं और अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। लेकिन जिस तरीके से अब यहाँ पर हालात कैबिनेट विस्तार को लेकर बदलते जा रहे हैं, तमाम खबरें एक के बाद एक सामने आ रही हैं, इस पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट सेक्शन में अपनी राय रखिएगा। NEXT9NEWS रूम की रिपोर्ट।